नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको जापानी तेल के बारे में पूरी जानकारी दूँगा। ये वीडियो बताएगा कि जापानी तेल इतने सारे लोगों के लिए एक लोकप्रिय विकल्प क्यों बन गया है। ये सेक्शुल हेल्थ को बढ़ाने के अपने लाभों के लिए काफी लोकप्रिय है। लेकिन ये काम कैसे करता है? और आपको इसे कैसे इस्तिमाल करना चाहिए? चलिए जानते हैं। लेकिन सबसे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना न भूलें। जायफल और लॉंग के तेल जैसी जड़ी बूटियों का एक अनूठा मिश्रण है। इन में से प्रत्येक सामगरी अपने शक्तिशाली गुणों के लिए जानी जाती है। अश्वगंधा तनाव कम करने, सहन शक्ती और एनरजी लेवल्स बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा होता है। शिलाजीत, ताकत और उर्जा बढ़ाता है, जिससे लिबिडो में सुधार होता है। जायफल, रक्त संचार बढ़ाता है और मान स्पेशियों को आराम देता है, जिससे सेक्शुल स्टैमिना बढ़ती है। लॉंग का तेल, अपने गर्म करने वाले गुणों और आराम देने की क्षमता के लिए जाना जाता है। जब इन सब को मिलाया जाता है, तो एक बहुत ही असरदार घरेलू नुस्खा बनता है, जिसके बहुत सारे फायदे हैं। अब जानते हैं जापानी तेल का इस्तिमाल कैसे करते हैं। शुरू करने से पहले उस जगह को अच्छी तरह से साफ कर लें जहां आप तेल लगाएंगे। आम तोर पर आपको तेल की कुछ बूंदें उस जगह पर लगानी होती हैं और धीरे-धीरे 10-15 मिनट तक मालिश करनी होती है। सोने से पहले ऐसा करना सबसे अच्छा होता है ताकि तेल रात भर अपना जादू दिखा सके। नियमित रूप से इस्तिमाल करना ज़रूरी है। लगातार इस्तिमाल करने से आपको समय के साथ अच्छे नतीजे दिखाई देंगे। लेकिन हमेशा पहले पैच्छ टेस्ट जरूर करें। अपनी कलाई या कोहनी पर थोड़ी सी मात्रा लगाएं और 24 घंटे तक इंतजार करें कि कोई रियाक्शन तो नहीं हो रहा है। अगर आपको लालिमा, खुजली या कोई और जलन होती है तो इसका इस्तिमाल बंद कर देना चाहिए। अब कुछ संभावित साइड एफेक्स के बारे में बात करते हैं। हलाकि जापानी तेल प्राकृतिक चीजों से बनाया जाता है, फिर भी ऐलर्जिक रियाक्शन हो सकता है। इसलिए पैच टेस्ट बहुत जरूरी है। कुछ लोगों को हल्की जलन भी हो सकती है अगर उनकी त्वचा सेंसिटिव है। अगर आपको कोई हेल्थ प्राप्लम्स हैं तो इस तेल का इस्तिमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। तो संक्षेप में जापानी तेल एक बहुत ही असरदार घरेलू नुस्खा है जो आपकी सेक्श्वल हेल्थ और पर्फॉर्मेंस को बेहतर बना सकता है। अश्वगंधा, केसर और जायफल जैसी चीज़ों के साथ इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि इसका इस्तेम अपना ध्यान रखें।